आप लोगों को याद होगा मुझे लगता है कि जब हम लोग विश्व की नहरों के बारे में पढ़ रहे थे, विश्व की नदियों के बारे में पढ़ रहे थे, विश्व के एक तरह से आप समझिए कि जो आपका मैप्स में विश्व के भूगोल का पार्ट है उसके बारे में विस्तार से बात कर रहे थे, तब में से आप में से कई लोगों ने पूछा था कि वो सभी नहरों के बारे में, सभी देशों के बारे में, सभी महाद्वीपों की जो भी जानकारी है उनके बारे में तो आप लोग याद रख लेते हैं, लेकिन सभी देशों के बारे में याद नहीं रख पाते हैं, सभी नदियों के बारे में याद नहीं रख पाते हैं। और आपका ही छोड़िए, कोई भी किसी के लिए भी मुमकिन नहीं है कि सभी देशों के बारे में सभी जानकारी याद रख ले वो और रट्टा मार ले। तो इसमें एक स्मार्ट गिरी होती है कि आप समझिए कि देखिए क्वेश्चंस आपके प्रीलिम्स में या फिर आपके देखिए आप समझिए कि स्टेट PCS हो या और भी आपके एग्जाम हो या आपका सिविल सर्विस का प्रीलिम्स हो, इनमें वहीं से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं करंट में जो चर्चा में हो काफ़ी टॉपिक, समझ रहे हैं। तो अभी आप लोगों ने देखा है कि स्वेज नहर काफ़ी चर्चा में है क्योंकि इसमें एक जहाज फंस चुका है। और आप लोगों को ये भी मालूम होगा कि दुनिया के व्यापार का बारह प्रतिशत व्यापार स्वेज नहर से होकर जाता है, या यही कह सकते हैं आप लोग कि यहाँ से होता है। तो पूरी तरह से ठप हो चुका है। और आप समझिए कि एक तरह से आप ऐसा ले सकते हैं कि आप समझिए कोई पुल था, उस पर एक ही गाड़ी गुजर सकती थी और वो गाड़ी बीच में ख़राब हो जाती है, और आप समझिए कि वहाँ से बहुत गाड़ियाँ गुजरती थी, तो आप समझ सकते हैं क्या स्थिति होती होगी। तो वही हाल आज यहाँ हुआ है, ठीक है, यहाँ भी यही प्रॉब्लम खड़ी हुई है। तो आप लोग देखेंगे ये है हमारा प्यारा भारत, और मुझे लगता है कि हमारे पड़ोसियों के बारे में तो आप लोगों को रट ही गया होगा कि कौन-कौन हमारे पड़ोसी हैं। इसमें आप देख सकते हैं कि श्रीलंका होगा, Myanmar, Bangladesh, Bhutan, Nepal, China, Pakistan, Afghanistan. क्योंकि हम लोग कई बार जब भी आप लोग मैप्स देखते हैं तब ज़रूर अपने पड़ोसियों पर नज़र डालते हैं एक तरह से। देखिए ये आपका अरब सागर, यहाँ से आप लोग जाएंगे तो अदन की खाड़ी, और एक देखेंगे आप लोग लाल सागर, और ये है आपका भूमध्य सागर। तो ये क्वेश्चंस कई बार आपका पूछा जा चुका है कि जो स्वेज नहर है किन दो सागरों को जोड़ती है, तो भूमध्य सागर और आप देखेंगे लाल सागर को। पहला पॉइंट कंठस्थ याद रख लीजिए, इससे क्वेश्चंस देखिए आप लोग की, इसीलिए तो बोलता हूँ कि कम से कम पाँच से छः साल पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देख लिया करिएगा, कम से कम आपको मालूम तो चल जाए कि क्वेश्चंस कहाँ से पूछा जा रहा है, ठीक है। तो ये क्वेश्चंस कई बार आ चुका है और आता रहेगा क्योंकि महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो यहाँ आप लोग देखेंगे स्वेज नहर छोटी सी बिल्कुल पतली आपको दिखाई देगी, ये है, ठीक है, एक सौ तिरानवे किलोमीटर लंबी है एक तरह से, ठीक है। तो इसी की बात करनी है हमें। यहाँ भी आप लोग देख सकते हैं।
तो हाल ही में मिस्र की स्वेज नहर में एक जहाज फंस गया है और जिससे आप देखेंगे स्वेज नहर में जो भी यातायात होता था वो पूरी तरह से रुक चुका है। और इस जहाज के नाम की अगर बात करें तो एयर गिवेन बताया जा रहा है। क्या होगा कि इससे क्वेश्चन इस तरह का पूछ लेगा कि अभी कुछ समय पहले स्वेज नहर चर्चा में थी, उसमें एक जहाज फंस चुका था और उस जहाज का नाम बताइए। इस तरह के क्वेश्चंस भी आजकल पूछ लेता है। तो एवर गिवेन जहाज 400 मीटर लंबा और उनसठ मीटर चौड़ा है और इसे स्वेज नहर से हटाने के लिए कई जहाज़ों को लगाया गया है। लेकिन ये आशंका जताई जा रही है कि ये जहाज वहाँ कई दिनों तक फंसा रह सकता है और आप समझ सकते हैं कि अगर ज़्यादा दिनों तक फंसा रहे तो व्यापार का क्या हाल होगा। और आप समझिए इससे कई देशों के तो आपूर्ति, जो भी तेल होता है, कच्चा तेल होता है, वो जाता है। तो आप समझिए कि उनकी ऊर्जा की जो भी खपत होती है वो भी रुकती हुई नजर आएगी। ठीक है, ये आप लोग देख भी सकते हैं कि इस तरह से फंसा हुआ है। अब यहाँ से कहाँ से गुजरे। स्वेज नहर की अगर अवरुद्ध होने के प्रभाव की बात करें तो स्वेज नहर काफ़ी व्यस्त पानी का रूट है और इसके ब्लॉक होने से वैश्विक स्तर पर सामान की आवाजाही बेहद स्तर पर प्रभावित होगी और इस नहर से खाड़ी देशों में उत्पादित होने वाले पेट्रोलियम को बेहद रूप से विभिन्न देशों को भेजा जाता है और इसके बाधित होने से विभिन्न देशों की ऊर्जा सुरक्षा प्रभावित हो सकती है। जो आप लोग पेट्रोल की बात करते हैं, डीजल की बात करती हैं, एक कच्चे तेल से ही तो बनाया जाता है, तो उसी की बात की जा रही है। ठीक है, और विशेषज्ञों का कहना है कि इस तरह की घटनाएँ दुर्लभ हैं, लेकिन वैश्विक व्यापार पर इसका बड़ा असर पड़ सकता है। स्वेज नहर से आपके क्वेश्चंस जरूर पूछे जाएँगे आपसे। तो सबसे पहले आप याद रखिए कि स्वेज नहर जलमार्ग भूमध्य सागर को लाल सागर से जोड़ता है और एशिया को यूरोप के बीच सबसे छोटा समुद्री लिंक है। एशिया को एक तरह से आप कह सकते हैं कि यूरोप से अलग करती है। ठीक है, और ये देखने को मिलेगा कि मिस्र में एक कृत्रिम समुद्री समुद्र स्तर का जलमार्ग है। और एक क्वेश्चन से भी आपसे पूछ लेगा कि मिस्र सिनाई प्रायद्वीप है, इसी के पास है। ठीक है, और स्वेज नहर प्राकृतिक रूप से अफ्रीका और एशिया अफ्रीका और एशिया को विभाजित करती है, अफ्रीका अफ्रीका और एशिया को। देखिए इस तरह से, देखिए ये आपका अफ्रीका महाद्वीप है और ये एशिया का है और ऊपर आप देखेंगे यूरोप है। ठीक है, तो इसी की बात की जा रही है। और स्वेज नहर के मिस्र में स्वेज एस्थमस को पार करती है और यहाँ लगभग आप देखेंगे एक सौ तिरानवे किलोमीटर लंबी है और इसमें तीन प्राकृतिक झीलें भी आप लोगों को देखने को मिलेगी। और याद रखिए अठारह सौ अंठावन उनसठ में आप लोग देखेंगे कि एक जो आपके फ्रांसीसी इंजीनियर थे फर्डिनेंड, इनकी देखरेख में शुरू हुई थी और ये चलता है इसका काम अठारह सौ उनहत्तर के बीच स्वेज नहर कंपनी द्वारा निर्मित की गई। और स्वेज नहर को आधिकारिक तौर पर आप देखेंगे 17 नवंबर अठारह सौ उनहत्तर को खोला गया था। और आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि अठारह सौ उनहत्तर में एक महापुरुष का हमारे देश में जन्म भी हुआ था।
आप लोग याद करके नीचे लिख भी सकते हैं, आप लोग लिखिए वैसे, ठीक है। और आप देखेंगे उनकी डेथ, उनकी हत्या की गई थी दिल्ली में, और 1948 की बात है, ठीक है। तो आप लोग इतना तो बता दिया है, एक तरह से आप बता भी सकते हैं। यह नहर भूमध्य और लाल सागरों के माध्यम से उत्तरी अटलांटिक और उत्तरी हिंद महासागर के बीच जलमार्गों मार्ग को अधिक सीधा मार्ग प्रदान करती है। और अरब सागर से यूरोप की यात्रा की दूरी को यह नहर लगभग 8,900 किलोमीटर कम करती है। ये भी क्वेश्चंस कई बार आ चुका है, ठीक है। और याद रहे कि वर्ष 2015 में मिस्र की सरकार ने स्वेज नहर का विस्तार किया था और इस विस्तार के कारण जलमार्ग को और गहरा किया गया और वहां से गुजरने वाले जहाज़ों को 35 किलोमीटर का एक समानांतर चैनल प्रदान किया गया था। तो मुझे लगता है कि ये इसी से आपके क्वेश्चंस आराम से पूछ लेगा। और स्वेज नहर के बारे में यही पॉइंट मुझे लगता है आप लोगों को याद भी रखना चाहिए, ठीक है।